नमस्कार दोस्तों, मैं veerendra_jain स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल iti_knowledge में। हम लोग computer के 2000 क्वेश्चन पढ़ रहे हैं। इसके चार पार्ट आ चुके हैं, ये पांचवा पार्ट है आपके सामने। इसका पहला क्वेश्चन है आपका, विभिन्न एप्लीकेशन और डॉक्यूमेंट को विंडो डेस्कटॉप पर के लिए किसके लिए प्रस्तुत किया जाता है, किसके द्वारा प्रस्तुत किया जाता है? तो किसके द्वारा प्रस्तुत किया जाता है? आइकॉन। जो आप computer में देखते हो डेस्कटॉप पे, माई computer, रिसाइकल बिन, है ना, जो भी आपको देखते हैं वो उनको क्या कहते हैं हम? आइकॉन कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आप computer को रिसर्च रीस्टार्ट करने की कोशिश कर रहे हैं तो कौन सी की के द्वारा आप ये रीस्टार्ट करेंगे? तो किसके थ्रू करेंगे? वो करेंगे आप control plus alt plus delete, है ना। और ये control plus alt plus delete क्या कहलाता, कहलाता है? रीस्टार्ट करना। मतलब अपन लोग पढ़ रहे थे बूटिंग। बूटिंग कौन क्या होती है? computer के चालू होने की प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? बूटिंग कहते हैं। तो पहले computer को अगर अपन चालू कर रहे हैं तो वो क्या कहलाता है? पहली बार कोल्ड बूटिंग। और रीस्टार्ट कर रहे हैं तो यहाँ पे अपन लोग कर रहे हैं control plus alt plus delete, तो ये क्या हो गई आपकी वार्म बूटिंग भी कहलाएगी। तो ये भी क्वेश्चन आपका पूछा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक फोल्डर में दस फाइलें हैं जिन्हें एक साथ चुनने की आवश्यकता है, तो कौन सी की को सिलेक्ट करके ये किया जा सकता है? तो किसका यूज करेंगे अपन को? जैसे अपने पास दस फाइलें हैं, पचास फाइलें हैं, जितनी भी फाइलें हैं, अगर एक साथ अपन को सिलेक्ट करनी है हमको, तो अपन क्या करेंगे? कंट्रोल प्लस ये शॉर्टकट की के थ्रू भी कर सकते हैं। ये शॉर्टकट की है पूरे को सिलेक्ट करने की। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, टेक्स्ट आधारित दस्तावेज या टेक्स्ट आधारित डॉक्यूमेंट तैयार करने के लिए किसका यूज किया जाता है, कौन से सॉफ्टवेयर का यूज किया जाता है? तो किसका किया जाता है? वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर का किया जाता है। ठीक है, वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर क्या होते हैं? जिसमें अपन लोग डॉक्यूमेंट वाले काम करते हैं, डॉक्यूमेंट बनाने वाले काम करते हैं, उनको क्या कहते हैं? वर्ड प्रोसेसर। जैसे लेटर टाइप करना, एप्लीकेशन लिखना, नोट्स तैयार करना, तो वो क्या कहलाते हैं आपके? वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर कहलाते हैं। ठीक है, जैसे इसका एग्जाम्पल क्या हो गया, एम एस ऑफिस में एम एस वर्ड। तो एम एस वर्ड क्या है? एक वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका एम एस एक्सेल किसके लिए यूज होता है? तो एम एस एक्सेल सबसे पहले किसका पार्ट है? एम एस ऑफिस का पार्ट है। एम एस ऑफिस क्या है? एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। तो एम एस एक्सेल से क्या करते हैं हम? टेबल बनाना, हमें कोई चीज़ काउंट करना है, फॉर्मूले अप्लाई करना है, तो किसका यूज करते हैं? एम एस एक्सेल। तो एम एस एक्सेल में ग्राफ का भी यूज कर सकते हैं, ग्राफ भी अपन उसमें जोड़ सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि आप एम एस एक्सेल में स्प्रेडशीट में उपलब्ध डेटा का यूज करके ग्राफ बनाने की कोशिश कर रहे हैं तो आप किस पर क्लिक करेंगे? अगर अपन को ग्राफ ऐड करना है तो स्वाभाविक सी बात है अपन लोग क्या किस पे जाएंगे? इंसर्ट पे जाएंगे। जैसे अपन को टेबल इंसर्ट करनी है, पिक्चर इंसर्ट करनी है, लानी है अपने उस डॉक्यूमेंट में, तो अपन क्या इंसर्ट ही करेंगे ना, तो क्या करेंगे? इंसर्ट करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट आपका आई बी एम का पूरा नाम क्या है? आई बी एम क्या है? एक मल्टीनेशनल आई टी कंपनी है, है ना, ये पता होना चाहिए आपको। आई बी एम क्या है? एक मल्टीनेशनल आई टी कंपनी है जिसका पूरा नाम क्या होता है? इंटरनेशनल बिजनेस मशीन होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सर्वर computer वह होते हैं जो किससे जुड़े हुए अन्य computer को रिसोर्स उपलब्ध कराते हैं। तो जो सर्वर होते हैं वो किसको, जो उससे computer कनेक्ट रहेंगे तो किसको कराएँगे, नेटवर्क को, है ना। तो नेटवर्क को रिसोर्स प्रोवाइड करते हैं कौन, सर्वर computer. जो सर्वर computer मतलब होता है मेन computer, तो किसके थ्रू होता है, वो नेटवर्क के थ्रू ही कनेक्ट अन्य computer से कनेक्ट होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जब एक ईमेल भेजी जा रही होती है तब मेल कंटेंट का एक संक्षिप्त विवरण किस में लिखा जाता है। मैंने आपको बताया था, अगर आप पुरानी वीडियो देखेंगे मेरे तो आपको पता चलेगा। तो ये क्या है, जैसे अपन कोई मेल कर रहे हैं, जैसे मैं किसी को मेल कर रहा हूँ, यूजर ए यूजर बी को मेल कर रहा है, तो उस टॉपिक क्या है उसका, कि मतलब वो मेल में भेजना क्या चाह रहा है, डॉक्यूमेंट भेजना चाह रहा है तो क्या लिख देगा, सब्जेक्ट में डॉक्यूमेंट लिख देगा। मतलब वो जो विषय है उसका, जो सब्जेक्ट है उस चीज़ का, वो लिखना किसमें लिखेंगे अपन लोग, सब्जेक्ट। उसमें सब्जेक्ट में बाकायदा ऑप्शन आता है और टू में अपन वो मेल आईडी लिखते हैं जिसको अपन को भेजना होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेटवर्क के डिजाइन को नेटवर्क क्या कहा जाता है। तो क्या कहा जाता है नेटवर्क के डिजाइन को, आर्किटेक्चर। मतलब जो डिजाइन है नेटवर्क की उसको हम क्या कहेंगे, उसका आर्किटेक्चर कहेंगे। नेक्स्ट है आपका, पावर पॉइंट का स्लाइड सॉर्टर व्यू विकल्प किसमें उपलब्ध रहता है। तो स्लाइड सॉर्टर व्यू मतलब स्लाइड को सॉर्ट करके देखना, पूरी स्लाइड को एक साथ देखना, तो किसमें व्यू कर रहा है अपन लोग, तो इसमें यहाँ पे अपन टेक्निक्स मतलब दिमाग लगा के भी अंदाजा लगा सकते हैं कि किससे कर सकते हैं, व्यू से कर सकते हैं। तो जो व्यू ऑप्शन होगा वहाँ से अपन स्लाइड सॉर्टर ऑप्शन को देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक संगठित तरीके से संबंधित डेटा के संग्रह को किसके रूप में परिभाषित किया जाता है। तो संगठित मतलब व्यवस्थित, जैसे डेटा को अपन लोग व्यवस्थित करके रखा है तो उसको क्या कहते हैं हम, डेटाबेस कहते हैं, ठीक है। डेटाबेस मतलब प्रॉपर तरीके से अरेंजमेंट डेटा को हम क्या कह लेंगे, डेटाबेस कहते हैं, ठीक है। वो आपके कुछ भी हो सकता है, रिकॉर्ड, आपका फाइल, है ना, वो क्या कहलाता है आपका डेटाबेस कहलाता है। प्रॉपर तरीके से लिखा हुआ, प्रॉपर तरीके से रखा हुआ डेटा क्या कहलाता है, डेटाबेस कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एम एस एक्सेल में गो टू कमांड पर जाने के लिए कौन सा शॉर्टकट करते हैं। तो गो टू अगर अपन को गो टू कमांड पर डायरेक्ट शॉर्टकट गो टू विकल्प का यूज करना है तो किस क्या यूज करते हैं, direct F F five press कर देंगे एम एस एक्सेल में, तो एक विंडो खुल के आ जाएगी गो टू, तो वहाँ से इसको शॉर्टकट की ये भी, ये भी पूछी जाती है, बहुत बार पूछा गया है क्वेश्चन गो टू विंडो वाला, तो ये किससे होता है, एफ फाइव से होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक्सेल की विंडो को बंद करने के लिए किस शॉर्टकट की का यूज किया जाता है। तो एक्सेल की विंडो जो आपकी हमारे एम एस एक्सेल खुला हुआ है, एम एस एक्सेल की सीट खुली हुई है, उसको बंद करना है तो अपन किसका इस्तेमाल करते हैं, अल्ट प्लस एफ फोर, या डायरेक्ट अपन लोग क्रॉस पे भी जाके, जो रेड क्रॉस होता है क्लोज का, वहाँ पे भी जाके कर सकते हैं, या डायरेक्ट अपन को सीट बंद करनी है तो अपन क्या कर सकते हैं, direct alt plus F four भी प्रेस करके वो काम कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, गूगल क्रोम क्या है। तो गूगल क्रोम आप लोग देखते हैं, computer में भी यूज करते हैं, अपन लोग मोबाइल में भी यूज करते हैं, जिस पे क्या है अपन लोग इंटरनेट एक्सेस करते हैं। इंटरनेट एक्सेस करते हैं मतलब इंटरनेट से कोई भी चीज़ को खोजते हैं, सर्च करते हैं, तो वो किस पे करते हैं, हम लोग वेब ब्राउज़र पे करते हैं। तो गूगल क्रोम क्या है, एक प्रकार का वेब ब्राउज़र है जो पॉपुलर, बहुत पॉपुलर है, गूगल का है, गूगल कंपनी का है, ठीक है। इसको अपन लोग आसानी से यूज कर सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कीबोर्ड में कुंजियाँ किस प्रकार की होती हैं? जो कीबोर्ड होता है आप में उसमें कौन कौन सी कुंजियाँ होती हैं? तो एक होता है वर्णमाला, वर्णमाला कुंजियाँ। वर्णमाला की मतलब अल्फ़ाबेटिक की A B C D E F G जो लिखे जाते हैं वो क्या वर्णमाला कुंजी के फंक्शन कुंजियाँ होती हैं। फंक्शन की कुंजी की क्या कहलाती हैं? एफ वन से लेकिन एफ ट्वेल्व तक। इनका अलग अलग यूज होता है, जैसे एफ वन का यूज होता है हेल्प के लिए, है ना, ऐसे अलग अलग की होती हैं एफ वन से एफ ट्वेल्व तक, वो क्या कहलाती हैं? फंक्शंस की कहलाती है। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है बार बार एग्जाम में। और एक होती है एरो की। एरो की होती है जो आप देखते हो ऊपर से ऊपर खिसकाना, नीचे बगल, दाएँ दाएँ बाएँ या नीचे जाना, ये क्या कहलाती हैं आपकी? एरो कुंजियाँ कहलाती हैं। इनका गेम में भी यूज किया जाता है। एक्सेल में कर रहे होते हैं काम तो एक्सेल में अपन को एक कॉलम से दूसरे कॉलम में जाना है तो वहाँ पे भी एरो की का यूज किया जाता है, है ना। तो ये अलग अलग की हैं। और भी की होती हैं आपकी न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल की होती हैं जिन जीरो से लेकर नाइन तक होती हैं, है ना। मॉडिफायर की होती हैं, कॉम्बिनेशन की होती है, कॉम्बिनेशन अल्ट कंट्रोल शिफ्ट ये क्या कहलाती है, कॉम्बिनेशन की या मॉडिफायर की कहलाती हैं, ठीक है। तो ऐसे अलग अलग की होती हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका ओ सी आर का पूरा नाम क्या होता है? ओ सी आर का पूरा नाम क्या होता है? ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर या ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्नाइजेशन। किसका होता है? ओ सी आर का फुल फॉर्म होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है? पिक्सल क्या है? पिक्सल क्या होता है? एक जो इमेजेस होती है उसका रेजोल्यूशन हिस्सा, मतलब जैसे अपन लोग देखते हैं कि कितने पिक्सल की फोटो आई है या आपका कैमरा कितने पिक्सल का है, है ना। तो ये क्या कहलाता है आपका, जो उसकी मतलब अपन साइज देखते हैं कि वो कितने मेगापिक्सल का है, है ना। जैसे मोबाइल देखते हैं पाँच मेगापिक्सल है कैमरा, है ना, बारह मेगापिक्सल है, है ना। ये देखते हैं तो ये क्या कहलाता है आपका पिक्सल, मतलब वो फोटो की साइज को अपन सबसे छोटी साइज को क्या किससे मापते हैं? पिक्सल से मापते हैं, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका domain name D dot G O V किसका प्रतिनिधित्व करता है? तो डोमेन नेम क्या कहलाते हैं? जो वेबसाइट के लास्ट में लगते हैं। आप देखते हो dot G O V, dot com, dot E D U, तो ये अलग अलग संस्थाओं के डोमेन नेम होते हैं। जैसे डॉट जी ओ वी होता है तो गवर्नमेंट का होता है, डॉट ई डी यू होता है तो एजुकेशन के लिए होता है, डॉट सी ओ एम होता है तो कॉमर्शियल संस्थानों के लिए होता है, डॉट एम आई एल होता है तो मिलिट्री के लिए होता है। तो ऐसे अलग अलग डोमेन नेम होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका शिक्षा संस्थान के लिए, तो मैंने अभी बताया कि डॉट ई डी यू होता है। नेक्स्ट, जंक ईमेल को किस रूप से भी जाना जाता है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार बार पूछा जाता है, हर लगभग हर ही एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। कोई ना कोई जो शिफ्ट रहती है एग्जाम की उसमें पूछ लिया जाता है कि जंक ईमेल को क्या कहते हैं? स्पैम कहते हैं। तो स्पैम का मतलब क्या होता है? जो आपके मतलब का भी नहीं है मेल और वो मेल आपके उसमें आ रहा है, एडवर्टाइजमेंट आ रही है, उसमें अगर अपन लिंक करें तो वायरस आ जाए, तो वो क्या कहलाते हैं? आपके जो computer को नुकसान पहुंचाने वाले मेल होते हैं वो क्या कहते हैं? स्पैम मेल या जंक ईमेल कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईमेल अटैचमेंट क्या है? तो ईमेल अटैचमेंट क्या होता है? एक अन्य प्रोग्राम से निर्मित एक अलग दस्तावेज जो ईमेल के संदेश, मतलब ईमेल अगर अब मैं आपको भेज रहा हूँ और मैं उसके साथ कुछ दस्तावेज, कोई डॉक्यूमेंट अटैच करना चाह रहा हूँ या कोई लेटर अटैच कर, अटैच करना चाह रहा हूँ, वीडियो अटैच करना चाह रहा हूँ, फोटो अटैच कर रहा हूँ, तो वो क्या कहलाता है आपका?
अटैचमेंट, ईमेल अटैचमेंट कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका ट्रेंड माइक्रो क्या है? ट्रेंड माइक्रो एक प्रकार का क्या है? एंटीवायरस, ठीक है। एंटीवायरस आपने बहुत सारे देखे होंगे, क्विक हील का देखा होगा, आवास्ट का देखा होगा, है ना। तो ऐसे बहुत सारे एंटीवायरस होते हैं जो क्या है आपके computer में वायरस आने से रोकते हैं, उनको लड़ते हैं वायरस आने से, ठीक है। वायरस क्या होता है? वायरस एक प्रोग्राम होता है जो क्या करता है, अपनी मतलब एक computer को नुकसान करने वाला प्रोग्राम होता है जो अपनी कॉपियाँ स्वयं बनाता रहता है, तो उसमें computer में बढ़ते जाते हैं वायरस, तो उन्हीं को वायरस ना आए तो उसके लिए क्या करते हैं, एंटीवायरस का यूज करते हैं। तो जिसमें क्विक हील, अवास्ट, है ना, ऐसे बहुत सारे एंटीवायरस होते हैं। नेट प्रोटेक्टर भी होते हैं जो नेट के थ्रू आ जाते हैं वायरस, तो नेट प्रोटेक्टर भी होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपने पीसी की स्क्रीन की पृष्ठभूमि को किसके रूप में जाना जाता है? जो पीसी है, पर पीसी मतलब होता है पर्सनल computer. तो पर्सनल, जिसको अपन पर्सनल computer को पीसी को देखते हैं तो वह सामने पे सामने दिखता है, जो स्क्रीन दिखती है उसको हम क्या कहते हैं, डेस्कटॉप कहते हैं। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैश मेमोरी किस पीढ़ी के कंप्यूटरों में आरंभ की गई थी? तो पीढ़ी मतलब जनरेशन, जनरेशन आपकी computer की first generation, second generation, third generation, fourth, fifth, ऐसी पांच जनरेशन अभी तक यूज हुई हैं, है ना। तो अलग अलग अपन जनरेशन का एक अलग से वीडियो लेके आऊँगा मैं, तो जनरेशन को अलग से समझा दूंगा कि कौन से सन से कौन सी जनरेशन स्टार्ट हुई और अभी कौन सी जनरेशन चल रही है, मैं सब आपको एक क्लास लेके आऊँगा जनरेशन की, उसमें आपको बता दूंगा, ठीक है। तो ये जो कैश मेमोरी होती है वो क्या होती है, जैसे आप देखते हो कुछ समय के लिए मेमोरी स्टोर हो जाए, जैसे अपन लोग सर्च कर रहे होते हैं नेट में तो आप देखते हो ऑटोमेटिक ऑप्शन आते रहते हैं कि जैसे अपन लोग ने कुछ भी सर्च किया तो वो ऑटो में वहाँ पर रहता है, तो वो क्या है एक प्रकार की कैश मेमोरी में सेव होता है, सेव हो जाता है। तो वो क्या कहलाता है, फिर अपन लोग क्लियर कर देते हैं कैश, तो वो हट जाते हैं, तो वो क्या कहलाती है आपकी एक कैश मेमोरी कहलाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सबसे तेज मेमोरी होती है, तुरंत पता चल जाता है ना, जैसे तुरंत अपन लिखते हैं ना तुरंत उसमें आ जाता है ऑप्शन कि भाई अपन ये सर्च कर चुके हैं, तो वो क्या कहलाती है आपकी कैश मेमोरी। तो ये तेज होती है, सबसे तेज मेमोरी होती है कैश मेमोरी, ठीक है। नेक्स्ट है फॉरट्रैन का पूरा नाम क्या होता है? फॉरट्रैन एक क्या है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, जो क्या होता है, जिसका होता है फार्मूला ट्रांसलेशन, है ना, ये गणितीय काम के लिए यूज की जाती है लैंग्वेज। एक डेस्कटॉप को किसके रूप में भी जाना जाता है? तो डेस्कटॉप है उसके ऊपर क्या भी क्या बोलते हैं, पीसी भी, कि ये मेरा पीसी है, सिस्टम भी बोलते हैं उसी से, पीसी भी बोलते हैं, डेस्कटॉप भी बोलते हैं। तो पीसी का पूरा नाम क्या होता है, पर्सनल computer होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, computer सीपीयू के साथ संलग्न भागों को किसके रूप में जाना जाता है? तो computer सीपीयू से जो भाग होते हैं कनेक्ट होते हैं उसको क्या होता है, अपन लोग आउटपुट डिवाइस भी बोलते हैं। जैसे आपका डेस्कटॉप हो गया, प्रिंटर हो गया, है ना, ये मतलब मॉनिटर हो गया, तो वो क्या है आउटपुट डिवाइस है। प्लॉटर भी होता है, वो भी आउटपुट डिवाइस, मतलब जिससे अपन computer का रिजल्ट देता है, अपन को computer रिजल्ट बताता है, वो क्या कहलाते हैं आपके आउटपुट डिवाइस कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, टीएफटी क्या है? टीएफटी क्या होता है? थिन फिल्म फिल्म ट्रांजिस्टर, ये प्रकार की एक स्क्रीन होती है thin TFT. TFT monitor आपने सुना होगा, एलसीडी मॉनिटर, एलईडी मॉनिटर, तो टीएफटी भी एक मॉनिटर होता है जिसका पूरा नाम क्या होता है, थिन फिल्म ट्रांजिस्टर। नेक्स्ट आपका लाइन, डेजी व्हील, लेजर तथा ड्रम क्या है? तो ये क्या है, प्रिंटर के प्रकार है। प्रिंटर मैंने बताया था आपको, अगर पिछले वीडियो देखोगे आप, प्रिंटर दो प्रकार के होते हैं, इम्पैक्ट प्रिंटर और नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। तो line a line printer, daisy wheel printer, laser, ये क्या है, प्रिंटर के प्रकार हैं। तो लाइन, जैसे लाइन लें तो लाइन प्रिंटर क्या है, एक इम्पैक्ट टाइप के प्रिंटर। दोनों में आपको डिस्क्राइब करूंगा इम्पैक्ट और नॉन इम्पैक्ट के क्या मतलब होता है, कैसे होता है। तो अभी क्या है आपके प्रिंटर के प्रकार हैं। प्रिंटर के दो प्रकार होते हैं, इम्पैक्ट और नॉन इम्पैक्ट।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जब हम एक लेजर प्रिंटर के संदर्भ में डीपीआई का यूज कर रहे होते हैं तो हम किस प्रकार के प्रिंटर की बात कर रहे होते हैं? डीपीआई का पूरा नाम क्या होता है? डॉट पर इंच, मतलब इसको एक प्रिंटर की मापने की एक इकाई है, मापने की एक यूनिट है डॉट पर इंच डीपीआई, ठीक है। तो किस डीपीआई से हम क्या पता कर रहे होते हैं? रेजोल्यूशन पता कर रहे होते हैं। लेजर प्रिंटर का रेजोल्यूशन पता कर रहे होते हैं किससे? डीपीआई से। यदि आप एक प्लॉटर का यूज़ कर रहे हैं तो आप किसका यूज़ कर रहे हैं? प्लॉटर मैंने बताया आपको कि एक प्लॉटर क्या है, एक आउटपुट डिवाइस है जिससे अगर अपन को कोई बड़ा प्रिंट आउट निकालना है, बैनर आप लोग देखते हो, है ना, ये बैनर लगे होते हैं, बैनर देखते हैं, तो बैनर कौन से किससे प्रिंट होते हैं? ये आपके प्लॉटर से ही प्रिंट होते हैं। जो सिंपल पेज होते हैं वो अपन लोग किससे प्रिंट कर लेते हैं? प्रिंटर से प्रिंट कर लेते हैं। तो क्या है, ये भी आउटपुट डिवाइस है। यदि आप क्रमवार सीरियल हो गया, समानांतर मतलब पैरेलल, एजीपी मतलब होता है accelerated graphics port, infrared port, तो ये सब क्या है एक प्रकार के, ये पूछ रहा है क्या है ये, किसके संदर्भ में बात कर रहा है, तो ये क्या है, पोर्ट्स हैं। जो computer में आप देखते हो सीपीयू में अलग अलग पीछे जो सीपीयू के पीछे लगे होते हैं वो क्या कहलाते हैं, मतलब जिसमें अपन लोग कनेक्ट करते हैं, सीरियल होता है, समांतर होता है, एजीपी होता है, तो ये सब क्या है एक प्रकार के पोर्ट्स हैं, ठीक है, पार्ट पोर्ट्स मतलब जिसमें अपन कनेक्ट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज किस पीढ़ी computer में किया जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आज के समय में जो भी काम हो रहे हैं वो सब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मैक्सिमम काम हो रहे हैं। तो आर्टिफिशियल एआई का मतलब होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, आर्ट में हिंदी में बोलते हैं कृत्रिम बुद्धिमत्ता, है ना। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का काम जैसे आप एलेक्सा देखते हो, आप बोलते हो अपन अपन जैसे गूगल से बोलते हैं ओके गूगल, गूगल मैप्स है, ओके गूगल ये सिनेमा कहाँ, ये मूवी कहाँ लगी हुई है, आप एडवर्टाइज देखते हो एलेक्सा मुझे ये गाना सुनाओ, तो ये सब क्या है आर्टिफिशियल का ही पार्ट है कि आप वो ऑटोमेटिक आपको चीज़ें करके देता है, है ना। अपन लोग देखते हैं जैसे गूगल मैप है, गूगल मैप से आपको बताता जाता है कि भाई लेफ्ट मुड़ जाइए, राइट मुड़ जाइए, तो ये किसका कमाल है, कृत्रिम बुद्धिमत्ता का ही कमाल है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ही कमाल है, जिससे ये काम अपन लोग करवा लेते हैं। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई का आज के समय में बहुत महत्व है। जी अभी आज की पीढ़ी में काम कर रहे हैं, मतलब ये कौन सी पीढ़ी के काम है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कौन सी पीढ़ी का काम है, पाँचवीं पीढ़ी के computer में ये यूज हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ऑपरेटिंग सिस्टम में प्रोसेसर के प्रबंधन के लिए क्या जिम्मेदार है? तो क्या है, ट्रैफिक कंट्रोलर होता है जो ऑपरेशन ऑपरेटिंग सिस्टम के प्रोसेसर में रहता है। प्रस्तुत की गई जॉब्स में से प्रोफेसर प्रोसेसर के लिए कोई एक जॉब के चयन के लिए क्या उत्तरदायी होता है? जॉब शेड्यूल, मतलब वो शेड्यूल करके रख देता है जॉब शेड्यूल को प्रॉपर तरीके से स्टेप बाय स्टेप में, तो वो क्या कहलाता है आपका जॉब शेड्यूलर। एक एम्बेडेड ऑपरेटिंग सिस्टम कहाँ पाया जाता है? पीडीए में पाया जाता है, है ना। क्या होता है एम्बेडेड ऑपरेटिंग सिस्टम किसमें पाया जाता है? पीडीए। नेक्स्ट है आपका यूनिक्स, एमएस डॉस, लाइनक्स किसके उदाहरण है? तो ये क्या है ऑपरेटिंग सिस्टम के। मैंने आपको बताया थे कि यूनिक्स क्या है, एक प्रकार का ऑपरेटिंग सिस्टम है। एमएस क्या है, Microsoft disk operating system. DOS का पूरा नाम क्या होता है, डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। लाइनक्स, ये सब क्या है आपके ऑपरेटिंग सिस्टम है। लाइनक्स किस पे आधारित है, कमांड बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम है, कमांड पे आधारित होता है लाइनक्स यूनिक्स, है ना। तो एक एम एस डॉस सब क्या है ऑपरेटिंग सिस्टम। एम एस विंडोज़ क्या है, ये भी एक क्या है ऑपरेटिंग सिस्टम है, माइक्रोसॉफ्ट ने डिजाइन किया है इसको। तो एम एस का पूरा नाम क्या है, माइक्रोसॉफ्ट। विंडोज़ एम ई में, विंडोज़ एम ई ये भी किसने बनाया, माइक्रोसॉफ्ट ने बनाया। ये कब बनाया था, सितंबर 2000 में बनाया गया था विंडोज़ एम ई। एम ई का पूरा नाम क्या होता है? मिलेनियम एडिशन, इसका पूरा फॉर्म, फुल फॉर्म है। यदि आप एम एस वर्ड में कंट्रोल प्लस ए का यूज़ कर रहे हैं तो आप क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, तो फाइल में सभी जो फाइल है आपके उसमें सभी पूरे अगर वर्डों को सिलेक्ट करना है तो अपन किसका यूज़ करते हैं, कंट्रोल प्लस ए का करते हैं। यदि आप कंट्रोल प्लस एंटर का यूज़ करते हैं तो आप क्या करते क्या कर रहे हैं, तो लाइन ब्रेक कर रहा हूँ, बना रहे हो पर एम एस वर्ड में, तो किसका यूज़ करते हैं, कंट्रोल प्लस एंटर का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यदि आप प्रोग्राम का यूज या प्रोग्राम का प्रारंभ करने की कोशिश कर रहे हैं तो आप किस पे यूज करेंगे, स्टार्ट मेनू पे जाएंगे। जो आपका लेफ्ट साइड में नीचे साइड देखते हो वो क्या कहलाता है आपका, स्टार्ट मेनू कहलाता है। आप अपने computer पर उपलब्ध फ्री स्पेस का आकलन करने की कोशिश कर रहे हैं, मान लें आपके पास M S Windows operating system है तो आप क्या करेंगे, किसका यूज़ करेंगे, तो किसका करेंगे अपन लोग, माई computer. जो आप माई computer देखते हैं उसमें ही अपन लोग ओपन करके देखेंगे कि जो देखते हैं C drive, D drive, E drive, तो कहाँ पे अपन को किसमें जगह है, तो वो माई computer से अपन लोग चेक कर सकते हैं। माई computer में जो ड्राइव डली हुई है, ड्राइव अपन लोग ने बना रखी है, वहाँ पर अपन लोग स्पेस चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक computer पर इंटरलिंक इंटर रिलेटेड फाइलों के संग्रह के किस रूप में जाना जाता है, तो डेटाबेस के रूप में। अगर प्रॉपर रिलेटेड एक दूसरे इंटर इंटर रिलेटेड है डेटा तो उसको क्या बोलते हैं, डेटाबेस बोलते हैं। यदि आप फोल्डर में सेव की हुई फाइलों को प्रदर्शित करना चाहते हैं तो आप क्या करते हैं, फोल्डर है कोई, उसको फोल्डर को ओपन करना है तो अपन क्या करते हैं, उस पर लेफ्ट डबल लेफ्ट क्लिक कर देते हैं। जो माउस होता है आपका उसका डबल लेफ्ट क्लिक कर देंगे तो वो फोल्डर ओपन हो जाएगा, उसमें अपन लोग फाइल जो भी अपन को देखना है वो वहाँ से देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि आप control plus control plus escape का यूज कर रहे हैं तो आप क्या करते हैं, स्टार्ट मेनू को प्रारंभ करना है अपन को, स्टार्ट मेनू को खोलना है तो अपन शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस एस्केप से उसका यूज कर सकते हैं। ये सभी क्वेश्चन आपके सीपीसीटी जो पुराने एग्जाम है, एनटीपीसी, mpsc, रेलवे के एग्जाम, जो भी एसएससी के से computer से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, ITI TO से पूछे गए, वो सभी का कॉम्बिनेशन है, सभी का सभी क्वेश्चन ये पूछे गए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप इनको सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक विभाजन विंडो मोड में यदि दो में से एक टाइटल बार दूसरे से गहरे रंग का है तो क्या होता है, गहरा टाइटल, मतलब जो सक्रिय रहता है जिसको अपन ओपन कर रहे होते हैं वो क्या है, ज़्यादा डार्क दिखेगा अपन लोग को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये तो आपके 250 क्वेश्चन हो गए, 50 क्वेश्चन अपन लोग ने सॉल्व कर लिए हैं। तो उम्मीद है मुझे आपको पसंद आए होंगे क्वेश्चन। अगर आपको अच्छे लगते हैं तो आप अपने दोस्तों में शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक शेयर कमेंट करिए। जो भी आपको डाउट हो, अगर कुछ भी आपको लगता है कि इसमें सुधार करने की आवश्यकता है तो आप कमेंट करिए और ऐसे ही पढ़ते रहिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।